इसे ऐसे नहीं, ऐसे।
ई का इतना बड़ा चेहरा ई कैसे हो सकता है? ई बात तो फिजिक्स के मास्टर से ही पूछनी पड़ेगी। बिल्कुल पूछनी ही चाहिए डिफरेंट टाइप के image formation के फंडे को। इसके लिए हम कंपास की हेल्प से concave mirror का एक कर्व बनाते हैं और ये इसकी आउटर सरफेस। अब यहाँ हम फोकस और पोल के बीच में एक ऑब्जेक्ट ए बी रख देते हैं। वैसे तो ऑब्जेक्ट से इनफाइनाइट नंबर में ray of light concave mirror के सरफेस पर पड़ती है, लेकिन we use only two rays of light starting from the object, एक वो जो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल है और concave mirror की सरफेस से टकराकर फोकस से पास हो जाती है, और सेकंड रे ऑफ लाइट जो स्ट्राइक करती है मिरर के मिरर के उस पॉइंट पर जहां से नॉर्मल बनता है, इसलिए ये आफ्टर रिफ्लेक्शन सेम पाथ से बैक होकर पास हो जाती है। लेकिन ये क्या, दोनों रिफ्लेक्टेड रे डाइवर्जिंग रे हैं, ये तो इंटरसेक्ट करेगा ही नहीं। अब इन रे ऑफ लाइट को करते हैं produce back. On producing backward, they appear to the intersect at point A dash. इसको यहाँ हम बैकवर्ड ड्रॉ करते हैं डॉट डॉट पॉइंट से, और इसको भी हम बैकवर्ड करते हैं, तो हमें मिलता है पॉइंट ए डैश, वो भी बिहाइंड the concave mirror. और यहाँ हमें मिलती है ऑब्जेक्ट ए बी की virtual image as A dash B dash, which is perpendicular to the principal axis. ये तो हम अच्छे से जानते हैं कि there is no actual intersection of the reflected ray, so the image A dash B dash is the virtual. इसलिए ये इमेज हमें स्क्रीन पर ना दिखाई देकर दिखती है मिरर के अंदर। तो सब बातों का कंक्लूजन क्या निकलता है? जब हम किसी ऑब्जेक्ट को पोल और फोकस के बीच में रखते हैं, the image it form is behind the mirror, virtual and erect and larger than the object. आगे के कॉन्सेप्ट को समझने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, शेयर और लाइक भी कर दीजिएगा।